नमस्कार, City24 Channel देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी सोनी। आप लोग सोच रहे होंगे कि आज मैं आपको कहां पर लेकर के आ गई हूं, तो आपको बता देती हूं, जो आपको ये इतनी सारी जगह दिख रही है, ये वही जगह है जहां से hisar के 50% आबादी को पानी मिलता है। जी हाँ, पानी की किल्लत हर जगह है, लेकिन hisar के अर्बन एरिया को सबसे ज़्यादा पानी इसी जगह से मिलता है। और ये जो पानी की टंकी के रूप के अंदर आपको यहाँ पर जगह दिखाई जा रही है, ये पूरी की पूरी जगह 7 एकड़ के अंदर फैली हुई है और 18 से 19 फीट तक की इसकी लंबाई है। लेकिन अब बात आती है कि ये है कहाँ पर, तो आपको बता देती हूँ कि ये महावीर कॉलोनी के अंदर है और शायद ही आपने देखा होगा कि पहले किसी न्यूज़ चैनल ने आपको इसके बारे में बताया होगा। 1962 के अंदर ये जगह बन करके तैयार की गई थी ताकि hisar की आबादी को पानी दिया जा सके। इसी के जैसी ही एक और जो है वाटर की टंकी, वहाँ पर पानी की टंकी एक और बनाई गई है वहाँ पर, वो भी 1969 के अंदर बना करके तैयार की गई थी। लेकिन अब बात आती है कि ये तैयार किसकी सरकार के अंदर हुई थी। जानकारी के अनुसार बंसीलाल की सरकार के अंदर बताया जा रहा है कि ये सारी की सारी जगह तैयार की गई थी। लेकिन अब यहाँ पर इतना ज़्यादा काम क्यों चल रहा है? अगर ये पानी की टंकी है तो ये खाली क्यों है? तो इसके पीछे का कारण बताते हैं कि 60 से 70 साल हो चुके हैं इसको बने हुए, लेकिन आज तक इसकी सफाई नहीं की गई। और सफाई करने के लिए पीएचईडी डिपार्टमेंट ने अब यहाँ पर काम शुरू करवा दिया है। और आप लोग देख पा रहे होंगे कि क्रेन और ट्रक से यहाँ से जो भी मलबा है, अंदर मिट्टी जमी हुई थी या फिर कोई भी जानवर थे, जो भी कूड़ा करकट यहाँ पर था, वो सब निकाल करके डिस्पोज कर दिया गया है। और ये अब जो आप ये जगह देख पा रहे हैं, इसको कंक्रीट का बनाया जाएगा। ये जगह आप देख पा रहे होंगे जहाँ पर काई जमी हुई है, जहाँ पर आ, कहीं ना कहीं जो है मिट्टी पानी के अंदर आया करती थी, लेकिन अब कंक्रीट का बनाने के बाद ऐसा कुछ भी नहीं होगा। ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें सिटी बिग न्यूज़ आपको दिखा रहे हैं, ये सीधा लाइव तस्वीरें मैं आपको दिखा रही हूँ। यहाँ पर मेरे साथ ठेकेदार यहाँ पर मौजूद है। City24 Channel पर आप ये एक्सक्लूसिव तस्वीरें यहाँ पर देख पा रहे हैं। आ, सर मुझे ये बताइए कि ये जो आज यहाँ पर सफाई का काम चल रहा है, ये किसकी तरफ से करवाया जा रहा है?
ये पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट की तरफ से करवाया जा रहा है जी।
ठीक है।
पब्लिक हेल्थ डिपार्टमेंट <clears throat> ने इसका टेंडर छोड़ा था, उसके द्वारा हमें इसके टैंक के अंदर से मिट्टी और मिट्टी निकालने के बाद जो ये गाद है, कूड़ा करकट है, उसको निकाला जाएगा, सिल्ट निकाली जाएगी।
हम्म।
उसके बाद जो है हम इसके अंदर 4 इंची सीसी करेंगे, कंक्रीट का बेड डाला जाएगा, ताकि जो इसके अंदर पानी की जो नीचे लेयर थी जो इन्होंने पहले बनाया था, नीचे से जो पानी हमारे पास ऊपर आया करता वो रुक जाएगा और उसके बाद जो पानी की मिट्टी वगैरह साफ़ होने के बाद पानी शहर को जो है स्वच्छ पानी उपलब्ध हो पाएगा।
हम्म। हम्म ठीक है, तो मुझे ये बताइए कि इसका इतिहास क्या है, क्या सोच करके ये पानी की टंकी यहाँ पर बनाई गई और कैसे hisar की 50% आबादी को यहाँ से पानी मिल पाता है?
मैडम, ये उस टाइम तो शायद हमारा जन्म भी नहीं हो पाया था, लेकिन हमने यहाँ जो बोर्ड लगा था वाटर वर्क्स के ऊपर, तो वो चौधरी बंसीलाल जी द्वारा निर्मित की गई ये वाटर वर्क्स है और उन्नीस सौ बासठ के अंदर ये टैंक बनाया था और उसके बाद सात साल छः साल बाद ये टैंक दूसरा जो है नौ एकड़ में ये टैंक है और सात एकड़ के अंदर वो टैंक है।
हम्म। ठीक है। ठीक है।
तो वो चौधरी बंसीलाल सरकार में बनाया गया था। उस टाइम hisar शहर की आबादी जो थी काफ़ी कम थी।
हम्म।
उस टाइम लगभग पूरे hisar शहर को यहीं से पानी सप्लाई होया करता शायद, लेकिन अब तो स्काडा के द्वारा और ये 50 परसेंट शहर को पानी देता है फिलहाल, और ये भाखड़ा नहर से अटैच है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
हाँ जी, भाखड़ा नहर से लगभग ग्यारह महीने पानी रेगुलर चलता है। वहाँ आप देख सकते हो ग्यारह महीने लगातार वहाँ पानी आएगा, ताकि एक टैंक हम खाली कर देंगे, वहाँ उस टैंक से हम लगा चौबीस घंटे वाटर सप्लाई दे सकते हैं शहर को, ताकि उससे पानी की कोई समस्या नहीं है। टैंक खाली जैसे होते हैं वैसे ही नहर के द्वारा भर लिए जाते हैं।
ठीक है, जो ये यहाँ पर एक और टैंक बता रहे हैं, क्या ये अभी पूरा पानी से भरा हुआ है?
हाँ जी, अभी पानी से भरा हुआ है ये बिल्कुल में।
तो चलिए एक बार ले जा करके आपको दिखाते हैं कि आ, ये जो अभी मैंने आपको दिखाया कि सात एकड़ के अंदर फैला हुआ था, वहाँ पर ले जा करके दिखाते हैं कि वो पानी से भरा हुआ टैंक, उसकी डेप्थ कितनी है, आखिरकार कितना पानी इस टैंक के अंदर आ जाता है, क्योंकि अभी से पहले आपने कभी इस तरीके की जो टैंक है वो hisar के अंदर नहीं देखा होगा, ना ही किसी चैनल के ऊपर सुना होगा। लेकिन एक्सक्लूसिव आज मैं आपको तस्वीरें दिखाने के लिए यहाँ पर लेकर के आई हूँ। अपील है कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहिए, क्योंकि ये तस्वीरें जो है सबसे पहले City24 Channel आपको दिखा रहा है, जहाँ पर पानी, जहाँ पानी के लिए टैंक बनाया गया है वो भी 60 साल पुराना, जिसकी अब सफाई का काम hisar के अंदर किया जा रहा है। ये लगातार लाइव तस्वीरें मैं आपको दिखा रही हूँ hisar के महावीर कॉलोनी से, जहाँ पर इतनी ज़्यादा संख्या के अंदर आप लोग देख पा रहे हैं कि लोगों को पानी यहाँ से पहुँचाया जाता है। लेकिन अब बात की जाए कि ये पानी की सफाई, तो सफाई के लिए आप देख पा रहे होंगे कि इस तरीके से यहाँ पर जो है गंदगी फैल जाती है जब काफ़ी समय हो जाता है पानी पीते हुए। छोटे-छोटे मच्छर जो है इनके ऊपर घूमने लग जाते हैं, बहुत ज़्यादा जानवर यहाँ पर आने लग जाते हैं, इसी वजह से गंदगी यहाँ पर फैल जाती है। सर, ये कितने एकड़ के अंदर फैली हुई है?
ये सात एकड़ के अंदर है मैडम,
ठीक है, ये सात के अंदर है, वो नौ एकड़ के अंदर है।
वो नौ एकड़ के अंदर है।
ठीक है, जो अभी मैंने आपको खाली टैंक दिखाया था वो नौ एकड़ के अंदर है, और जो ये आप सारी तस्वीरें देख पा रहे हैं पानी की, ये पूरी की पूरी जो है सात एकड़ के अंदर यहाँ पर फैला हुआ है। लेकिन अगर गंदगी की बात की जाए तो आप देख पा रहे होंगे ऊपर जो है छोटी-छोटी सी काई सी जम गई है। यहाँ पर अगर पानी की बात की जाए तो पानी भी साफ नहीं दिखाई दे रहा, हरे रंग का पानी यहाँ पर दिखाई दे रहा है। हालांकि ये पानी पीना मुझे नहीं लगता कि पॉसिबल है। सर, मुझे ये बताइए कि उस टैंक के अंदर भी क्या इसी तरीके का पानी था?
हाँ मैडम, ऐसा ही है था यहाँ पहले, क्योंकि पीछे जो था
मैडम ऐसा ही आता है, लेकिन प्रोसेस होता है इसका यहाँ फिल्टर का।
हम्म
नीचे मिट्टी विट्टी इकट्ठी होगी, पानी इकट्ठा रहने के कारण, मिट्टी नीचे होने के कारण ऐसे ही पोजीशन हो गई थी।
हम्म हम्म
लेकिन अब सीसी करने के बाद और सफाई करने के बाद साफ पानी हो उस, लेकिन टैंक के बाद फिल्टर होके जाते हैं वहाँ से, फिल्टर होके बाद फिर उसके बाद ही साफ शहर को सप्लाई किया जाता है।
हम्म
पानी टैंक के अंदर से फिल्टर, रैपिड फिल्टर फिल्टर के अंदर जाते हैं, वहाँ से फिर वो पानी फिल्टर होने के बाद ही शहर को सप्लाई होता है।
हम्म, ठीक है, आप क्या कह रहे हैं, कहाँ से जाता है, कैसा पानी मिलता है लोगों को?
ये नहर से आता है, नहर से हरा पानी आता है तकरीबन,
हम्म
नहर से हरा पानी आता है। उसके बाद ये प्रोसेस होता है इसका, फिल्टर में आता है, फिल्टर से उसके बाद मशीन से जाके शहर में सप्लाई होता है।
ठीक है, अगर इसके टेस्ट की बात की जाए तो आपने पी के देखा होगा, कभी आपके घर सप्लाई होता होगा, किस तरीके का टेस्ट रहता है इसका? जैसे नहर का पानी आता है वैसा ही टेस्ट है?
ना, टेस्ट बदल जाता है जी, वैसा टेस्ट नहीं रहता।
अच्छा।
मशीन में फिल्टर होके जाता है, दवाई वगैरह डलती है इसमें
हम्म
इसमें क्लोरीन और फिटकरी
तो टेस्ट बदल जाता है।
तो तो जब इसके अंदर क्लोरीन और जो फिटकरी डलती है तो इसके बाद इसका टेस्ट,
वगैरह डाल के हाँ, उस, इसका टी हो जाता है वो तकरीबन सौ के आसपास हो जाता है जी।
अच्छा, तो टेस्ट के कैसा टेस्ट आता है? जैसा हम आरओ से निकाल कर पीते हैं, नहर का पानी होता है वैसा आता है, या फिर ज़मीन का पानी होता है वैसा आता है?
टेस्ट आर ओ से आर ओ से भी नहीं, आर ओ से भी अच्छा माना जाता है ये यहाँ का पानी, और आर ओ वाला तो आर ओ वाला ख़राब हुआ होता है तकरीबन, उसके मिनरल्स होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं और इसमें प्रॉपर पानी रहता है।
अच्छा। अच्छा। हम्म तो आप मुझे ये बताइए कि क्या कभी ऐसी कोई कंप्लेंट आपकी जानकारी के अंदर है कि कभी आई हो कि इस पानी से बहुत ज़्यादा समय हो चुका है, अभी तक साफ नहीं की गई टंकी तो हमारा पेट खराब हो गया, या कुछ ऐसी समस्याएं आई हो?
मैडम, हमने तो इस काम को करीब डेढ़ महीने पहले शुरू करा था।
हम्म हम्म
हमने इस काम को 10 अप्रैल को शुरू करा था।
हम्म
10 अप्रैल के बाद जैसे जो भी हमारे पास तो कंप्लेन नहीं थी आती, क्योंकि जो हमारे डिपार्टमेंट के अधिकारी हैं, जैसे एक्शन साहब हैं, एसडीओ साहब हैं या फिर जेई हैं, जो साइट के मौके के इंचार्ज होते हैं, समस्या वगैरह लगभग उन्हीं के पास आती है।
हम्म हम्म
हम
हम्म, नहीं, क्या कभी आपने सुना है कि ऐसी समस्याएं आई हो?
हाँ, ऐसी तो हमारे पास तो कोई नॉलेज में अभी आया नहीं है, लेकिन मिट्टी विट्टी इसके अंदर करीब करीब ये लगा के चलो उस टैंक के अंदर तो हमने जो पानी खाली किया तो तकरीब तकरीब आठ आठ दस दस किलो की मछली फिशेस हुई थी।
अच्छा। अच्छा।
तो आप ये देख लो करीब करीब पाँच फुट मिट्टी के तकरीब इसके अंदर सिल्ट थी।
हम्म
तो उन्नीस फीट की इसकी वो है अठारह डेप्थ है जी, गहराई।
लंबाई है। हम्म हम्म
तो पाँच फुट के तकरीब, पाँच साढ़े पाँच फुट के तकरीब इसके अंदर मिट्टी थी, क्योंकि करीब करीब ये लगा के चलो ना आप साठ पैंसठ साल से कभी खाली नहीं हुई, तो साठ पैंसठ साल के अंदर तो काफ़ी मिट्टी अगर धीरे धीरे आई तो आप ये देख लो साठ पैंसठ साल के अंदर तो इसको पाँच साढ़े पाँच फीट मिट्टी हो गई थी।
हम्म बिल्कुल।
हाँ जी, हाँ जी। और ये कभी है ना आज तक डिपार्टमेंट ने चार या पाँच बार इसको खाली करने की कोशिश की थी, लेकिन उनसे कभी खाली नहीं हो पाई थी, इसीलिए इसमें टैंक के अंदर ये इतनी सिल्ट जमा हो पाई और इसकी रिपेयरिंग नहीं हो पाई।
हम्म हम्म
लेकिन अब ये इसका टेंडर छोड़ा था जो हमारी फर्म ने लिया था, और हमने पूरी कोशिश करके करीब करीब पंद्रह बीस दिन के अंदर इसका पानी जो है हमने कम कर दिया, और पंद्रह दिन के अंदर इसको हम जो मिट्टी है उसको हम सिल्ट को डिस्पोज कर देंगे शहर से बाहर।
पंद्रह सोलह किलोमीटर बाहर हम मिट्टी डाल रहे हैं शहर से।
तो कैसे कैसे जानवर जब आप लोग इसको खाली कर रहे थे तो देखने को मिले इसके अंदर?
तो मैडम इसमें कई प्रकार के जैसे मछलियाँ वगैरह थी, फिशेज थी, केकड़े वगैरह थे और भी हाँ जी केकड़े वगैरह भी थे और भी सांप वगैरह, काफ़ी कछुए वगैरह काफ़ी उसमें जो जलीय जीव जंतु थे ना वो काफ़ी थी इसके अंदर है।
अच्छा, केकड़े भी थे। अच्छा। हम्म हम्म। फिर उनको कहाँ पर डिस्पोज किया?
मैडम डिस्पोज तो क्या जैसे फिशेज वगैरह थी वो तो लगभग पानी सूखते ही ख़त्म हो गई जी, मर गई वो।
हम्म हम्म।
और जैसे सांप वगैरह थे वो दूसरे टंकी में इसमें इस टैंक में वो हो गए, कछुए वगैरह थे कुछ तो गांव यहाँ से, से जो है ये जो बस्ती है वो निकाल ले बच्चे बच्चे कुछ इस टैंक के अंदर हमने खाली करवा दिए। और ये खाली करने के बाद हम साथ में जो नहर है उसमें उनको छुड़वा देंगे।
हम्म, तो अब ठीक है, अब कितना समय रह, रहने वाला है आगे जब hisar को पानी मिल जाएगा दोबारा से साफ सुथरा?
मैडम हम आ, उस टैंक को जो हमने हम इसको है ना मतलब स्टेप बाय स्टेप ले रहे हैं। जैसे स्टार्टिंग में उसको हम टैंक को करेंगे नौ एकड़ वाले को, उसको हम महकमे को तीन महीने के अंदर तैयार करके, तीन साढ़े तीन महीने के अंदर तैयार करके दे देंगे। उससे फिर शहर की सप्लाई सुचारू रूप से चलती रहेगी।
हम्म।
उसके बाद दो तीन महीने में हम इसको कर देंगे।
हम्म।
हमारे पास नौ महीने का टाइम है वैसे, लेकिन हम छः महीने के अंदर करने की मतलब कोशिश कर रहे हैं।
ठीक है भाई, hisar के लोगों को अब साफ पानी मिलने वाला है। ये जो हरा हरा आप पानी देख पा रहे हैं, साठ बासठ साल पुराना ये टैंक है, लेकिन अब पीएचईडी डिपार्टमेंट ने ठान ली है कि hisar की आबादी को साफ सुथरा पानी देना है और उसके बाद अब आप लोगों के घरों के अंदर यहाँ से पानी पहुंचने वाला है। लगभग जो है पूरा का पूरा अर्बन एरिया यानी कि शहरी एरिया hisar का ये पानी कवर कर लेता है, उनके घर के अंदर यही पानी जाता है। खैर ये तो यहीं तक की खबर थी, आगे देखते हैं कि कितने टाइम के अंदर ये वाटर टैंक साफ हो जाएंगे और उसके बाद आप लोगों के घरों के अंदर साफ सुथरा पानी पहुंचने वाला है। ये थी साक्षी सोनी।